इनालसा के दुनिया में आपका स्वागत है इनालसा आपके रसोई में ऐसा साथ ही बनेगा कि आपको खाना बनाने में मज़ा आजाएगा इस इनालसा मैक्सी प्रीमिया के साथ आप कही अलग-अलग काम कर सकेंगे वो भी 90% preparation time और महनत बचा कर जैसे purist tomatoes प्रस्चल इस ट्रॉफस ड्रॉफस एस मिंसी इप ड़्यों अनिस। ड्रॉफस अव erfolg र्लिकगी है चॉफस पालगँ चॉफसराउ स्हीन प्रॉफ्स डॉफसराइब में झेडता-जैस cr française युचूमबर सुचॉब्स गजिड में आबेग्स Slices Potatoes Shreds Lawki Shreds Carrot Shreds Mooli Grates Coconut & Gola Pulps Chiku Neats Aata Mashes Potatoes Shells Peas Batter for Cakes Salad Dressing Whips Cream Churns Cream for Butter Batter for Vadas, Idlis & Dosas Mango Crush Milkshakes Onion Paste Dry Grinding for Masala Lemon Juice Keenoo Juice Carrot Juice Coconut Milk Soup Straining This is the whole set of Maxi Freemia You will get Unbreakable Polycarbonate Jar Blending Jar Extainless Steel Dry Grinding Jar Extainless Steel Chutney Jar Slicing Disc Shredding Disc French Fries Disc Coconut Shredding Disc Coconut Shredding Disc Chopping Blade Plastic Blade Whisking Disc Whisking Disc Citrus Juicer Or Centrifugal Juicer Accessory Rack Or Dust Cover Sबसे पहली देखिए यह है Polycarbonate Jar यह किसी भी तेरा किसमेल नहीं छोड़ता साथ ही यह Unbreakable भी है बच्चों या बड़ों के हाथ से गिरने से इसके तूटने का कोई डर नहीं है यह appliance एकदम safe है इसमें एक नहीं चार safety features है इसका food pusher इस तरह का design किया गया है कि गलती से भी इसमें किसी का हाथ ना जा सके अब यह जानते हैं कि यह food processor start कैसे होगा इसके लिए सबसे पहले हम यह समझें कि यह processing bowl आपकी main unit पर कैसे लगेगा bowl को main unit पर लगाने के लिए इसकी bottom side पर दी गई marking और main unit पर दिएगए इसके lock से match करके इस processing bowl को anti-clockwise गुमाकर lock कीजिए इसको cover करने के लिए bowl cover को इसके feeder tube की तरफ से पकड़ कर रखिए अब ध्यान से bowl cover की marking को इस bowl में बने arrow से match करके इसे anti-clockwise गुमाकर lock करें जब तक इसका ये bowl cover पुरी तरह से lock नहीं होगा ये appliance नहीं चलेगा अब इसको निकालने के लिए इस release बटन को दबाईए और clockwise खुमाकर इसे निकालेए इसमें accident का कोई भी खत्रा नहीं है जब तक blender side का lid ठीक तरह से बन ना हो तब तक ये processing jar नहीं चलेगा ये भी एक important safety feature है blending jar को इस्तमाल करने के लिए processing jar का धकन बन करना जरूरी है और याद रखने blending jar और processing jar एक साथ इस्तमाल ना करें इसमें एक overload protector है जो कि machine को जादा गर्म होने पर उसे automatically बन कर देता है ऐसा होने पर इसे ठंडा होने के बाद indicator switch दबाके चलाएं ये लगभग 3 मिनट के बाद उपयोग के लिए दोबारा तयार हो जाता है pulse feature के लिए knob को बाई घुमाईए और देखिए ये है LED indicator light जो knob को घुमाते ही on हो जाती है अब आते हैं slicing disk पर इनालसा में slicing disk एक तरह का जादूगर है सलाथ के लिए खीरा काटना देखिए कितना आसान है और cabbage की slicing भी बहुत आसान है इससे आप सबजियों को अपने आवश्रक्ता के अनुसार काट सकते हैं अब पोटेटो वेफर्स तो आप घर में ही काट सकते हैं slicing disk को reverse करें और बन गया shredding disk है ना जादू देखिए कितनी असानी से कोटे के लिए लौकी और हलवे के लिए गाजर तयार हो सकता है Chinese dish बनाने के लिए गाजर मोटा या लंबा काटना हो तो शनों में तयार हो जाता है अब खाना बनाना और भी आसान हो जाएगा साथ ही देखिए इसे धोना भी बहुत आसान है इसे पानी से धोये और फिर से काम करने के लिए तयार अब कोई सरदर्दी नहीं मूली के परांठों के लिए बारीक मूली कस श्रेडिंग डिस्स से किया जा सकता है इनालसा के इस फूर प्रोसेसर के साथ आपको मिलता है एक फ्रेंच फ्राइस डिस्क इस डिस्क से आप आलू के फ्रेंच फ्राइस बना सकते हैं और इने तल कर सर्व कर सकते हैं इनालसा के इस फूर प्रोसेसर में बने फ्रेंच फ्राइस सभी को इतने पसंद आते हैं कि आपको महमानों के आने पर कुछ भी जादा सोचने की आवश्चक्ता नहीं बस फ्रेंट फ्राइस बनाएं, तलें और सर्फ करें आपका समय कीमती है इसलिए इनालसा ने दिया है एक कोकुनेट श्रेडिंग डिस्क नारियल हो या गोला, इनालसा कुछ ही पल में दोनों को श्रेड करता है और यही नहीं, आप जिस तरह की श्रेडिंग चाहते हैं, वो भी फूर्फुशर और डिस्क के गाप को बदल कर कंट्रोल कर सकते हैं शरीफे और चीकू को खाने का मज़ा तो बिना बीच के ही आता है इस सेकिंड्स में शरीफे और चीकू के बीच ही नहीं निकालता, बलकि फ्रूट को पल भी कर देता है और ये है इसका चॉपिंग ब्लेड प्लास्टिक कवर की वज़े से ये ब्लेड बहुत सेफ है इसमें किसी भी प्रकार के कोई स्क्रू की जरूरत नहीं है ब्लेड को सिर्फ उपर से रखिए ये ब्लेड टमाटरों की प्यूरी बनाने में इतना माहिर है कि लोग आपके हाथों की बनी पनीर मखनी खाकर अपनी उंगलिया चाटते रह जाएंगे और गर्मियों में आपके बच्चे भी बिलकुल हाइजियोनिक आइस लॉलीस का मजा ले सकते है अगर आपको कीमा बनाना हो तो इसका डबल ब्लेड नाइफ कीमे पर ऐसे चलता है की कबाब या मीट के कटले का मजा आप खर बैठे ही उठा सकते हैं अकसर जादा मात्रा में ही नहीं, कम मात्रा में भी प्यास, अद्रक, लेसुन पीसने की समस्या होती है इसमें एक टुकरा अद्रक या एक मिर्श भी आसानी से कट सकते हैं इसे गोबी के परांठे भी बनाना कितना असान हैं, चाहे एक बनाना हो या पूरी पार्ठी के लिए यही नहीं, ला जवाब कटलेट बनाना हो, तो जब तक ब्रेट क्रम्प्स का चूरा सही तरे से बारिक नहीं हो, वो स्वात आही नहीं सकता पालक या कोई भी पत्तेदार सबसी काठना बहुत आसान है और इसे साफ करना भी कितना असान है, सिर्फ पानी से धोईए और ये साफ अब देखते हैं इस चॉपिंग ब्लेट का कमाल यदि आप मिस्टी रोटी, मेथी या अन्य किसी पत्तेदार सबसी की पूरियों का मजा लेना चाहते हैं तो इस प्लेट की साहता से इसका आटा तयार कर सकते हैं और ये है कमाल का प्लास्टिक ब्लेट आटा गुन्ने जैसा कठिन काम ना सिर्फ आसान करता है बलकि इसमें गुन्दा वा आटा आपके हाथ की गुन्देवे आटे से कई गुना साफ भी होता है इसमें गेहू, मकई, बाजरा और मैदा या बेसन आदी का आटा भी गुन्दा जा सकता है देखिए, आटा गुन्ना कितना असान है आटा डाले और पानी डालने के लिए इसके फूट पुशर की भी हेल्प ले सकते हैं फूट प्रसेसर चलाईए अब धीरे धीरे पानी डाले आटे का गोला बनने दे और कुछ ही चक्कर के बाद ये खुद बखुद तयार हो जाएगा और साथ ही जाकी सफाई भी हो जाएगी यही नहीं, आपका गुन्दावा आटा कभी बेकार नहीं जाएगा यदि आटा जादा नरम या सकत हो गया हो तो सकत को नरम करने के लिए पानी डाले और नरम को सकत करने के लिए आटा डाले है ना चुटकी भर का काम एक बार में साड़े चार सो ग्राम यानी बारा से पंदरा चपाती बनाए आटे की मात्रा का ध्यान रखे यदि आटा जादा हो गया हो तो उसे निकान ले अन्यथा आपके गुथेवे आटे की कॉलिटी ठीक नहीं होगी और आपके फूट प्रोसेसर की मोटर पर भी सादा लोट पड़ सकता है आलू मैश करने के लिए भी अब आपको महनत करने की कोई जरत नहीं पड़ेगी ये भी इनालसा की प्लास्टिक ब्लेट से करना बिल्कुल आसान है और अगर मतर की कोई डिश बनानी हो तो एक तरफ मुठी बर मतर जार में डालिए और दूसरी तरफ छिले मतर पानी में डाल कर मतर के दानों को छिलके से अलग पाईए केक के लिए बैटर बनाने में काफी महनत लगती है है ना? पर अब आप इनालसा के साथ अपने परिवार के लिए रोज केक बनाना चाहेंगे है ना कितना असान? सालड ड्रेसिंग बनाने में भी ये काफी काम आता है म्योनीज अब आप घर बैटे ही बना सकते हैं ये है विस्किंग डिस्क इसका उपयोग आप अंडे फेटने के लिए कर सकते हैं इसकी एर मिक्सिंग इतनी अच्छी है कि अंडा फलफी हो जाता है और आपको बिलकुल बढ़िया ओमलेट मिलता है और ये ही नहीं क्रीम और मक्खर निकालने जैसे काम इनालसा में सेकिंड्स में हो जाते हैं आपका इनालसा फूट प्रोसेसर जूसर भी बन सकता है इसमें सिट्रस और सेंट्रिफ्यूगल जूसर दोनों ही हैं इनमें आप गन्ने के अलावा कोई भी फल या पत्तेदार सबसी का जूस निकाल सकते हैं ये है सिट्रस जूसर इसे लगाना बहुत आसान है आएद देखें इसमें नीम्बू या किनू? मौसमी या मालता जैसे रसदार फलो का रस निकालने में कोई प्रॉब्लम नहीं होती ना ही दूसरे जूसर की तरहे रस बरबाद होता है यानी बून-बून का हिसाब ये देखिए इसमें नीम्बू का रस निकालने के बाद रस बिलकुल बराबर है साफ करने के लिए आप आसानी सिदूए कोई परिशानी नहीं और जूसर एकदम साफ ये है सेंट्रिफ्यूगल जूसर अटाच्मेंट इससे आप बाकी जूसर के मुकाबले 30% एक्स्ट्रा होमोजिनिस जूस निकाल सकते हैं और साथ ही इसे फिट करना बहुत आसान है गाजर का जूस सेहत के लिए कितना अच्छा है और इसमें सेकिंज में बन जाता है इनालसा में बने संत्रे का रस इतना मीठा होता है कि मज़ा आ जाता है इसमें ना तो बीच्ट्रश होते हैं बलकि 30% से अधिक रस भी मिलता है क्योंकि संत्रे का रस निकालने के बाद जूसर दोबारा चलाएं और पल्प से एक्स्ट्रा जूस पाएं ये सिर्फ इनालसा में हो सकता है और किसी जूसर में नहीं नारियल का दूद निकालना भी इतना ही आसान है और साथ ही सूप चानने के लिए इसमें खास फिल्टर लगे हुए हैं इनालसा में आपको मिलता है एक ब्लेंडिंग जार जो कि आपको किसी भी मिक्सी में मिलता है पर आप ब्लेंडिंग भी प्रोसेसिंग जार में कीजिए इसमें जो आपको डोसा, फ्लाफी वरे और जो इटली मिलते हैं वो बाजार से कहीं बहतर है क्योंकि इसमें एर मिक्सींग होती है जो साधारन मिक्सी में नहीं होती दाल चावल को पीस कर ये खोल बनाने में माहिर है और ये काम भी आप चॉपिंग ब्लेट से कर सकते हैं देखिए है ना कितना फ्लाफी और चॉपिंग ब्लेट से आप बनाईए डिलिश्यस मैंगो क्रश और शेक्स शेक्स के लिए ब्लेंडर जार का भी इस्तिमाल कर सकते हैं देखिए स्ट्रॉबरी शेक तयार करना कितना असान है और आप इस जार में मिक्सी के सारे काम कर सकते हैं प्यास का पेस्ट भी बना सकते हैं इस फूर प्रसेसर के साथ में ट्राई ग्राइंडिंग जार भी है इसमें आप हर तरह के सूखे मसाले पीश सकते हैं गरम मसाला, लाल मिर्च, जीरा या धन्या जो भी चाहें आप पीश सकते हैं और क्लीनिंग भी बहुत ही आसान है सिर्फ सूखे कपरे से पहुँचिये इस फूर प्रसेसर के साथ में आपको मिलता है एक चट्नी जार इसमें आप चट्नी बना सकते हैं और साथ ही कम मात्रा में ड्राई ग्राइंडिंग भी कर सकते हैं इस फूर प्रसेसर के साथ आपको मिलता है एक असेसरी रैक जिसमें आप सभी अटाचमेंट्स बहुत ही आसानी से स्टूर कर सकते हैं और फूर प्रसेसर से काम कंप्लीट होने के बाद इसे इस डस्क गवर से ढखकर सुरक्षित स्थान पर रख सकते हैं है ना कितना असान? आपका इनालसा फूर्ट प्रोसेसर, आपका हम्डम, आपका साथी हर काम में आपकी मदद करेगा ये आपकी 90% तक मैनत और समय बचाएगा यानि जब तक तवा गर्म हो, आतांगुद कर तयार और जब तक पकोड़ों के लिए तेल गर्म हो, टेसन का खोल और आलू कटर तयार तभी तो हम कहते हैं, इनालसा फूर्ट प्रोसेसर सबसे बहतर कल भी, आज भी और कल भी